Greetings, dear brothers and sisters, in the name of the Lord Jesus Christ.
और मेरे भाइयों और बहनों, आज की सुबह मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबका अभिवादन करता हूँ।
Thank God for this new week.
और धन्यवाद हो परमेश्वर का इस नए हफ्ते के लिए,
Thank God for extending our life to live another day and another week.
और धन्यवाद हो परमेश्वर का कि उसने हमारे जीवनों को संभाले रखा और एक और हफ्ता हमने बिताया और एक और नया दिन उसने हमें दिया।
As we give ourselves a few minutes to be quiet in the presence of God, may the Holy Spirit speak to us.
और होने दे आज की सुबह जैसे कि हम खुद को देते हैं कि हम कुछ समय के लिए परमेश्वर की उपस्थिति में शांत होकर उसकी वाणी को सुनते हैं, पवित्र आत्मा हम सबसे बात करे।
Today's meditation is centered around the Gospel according to Saint Ma- Saint Mark chapter 4.
और आज का जो मेरा मनन है उसे मैंने रखा है मरकुस रचित सुसमाचार उसका चौथा अध्याय पैंतीसवें वचन से लेकर के चालीसवें वच-, इकतालीसवें वचन तक।
And I'm going to ask my translator, uh, Pastor Mahendra, to read it in Hindi.
और मैं इस वचन को आपके लिए हिंदी में पढ़ूंगा। मरकुस रचित सुसमाचार उसका चौथा अध्याय पैंतीसवें वचन से लेकर के इकतालीसवें वचन तक।
So if you have your Bibles, you may also open and, uh, look into this passage.
और यदि आपके पास आपके पवित्र शास्त्र बाइबल है तो कृपया करके आप भी अपनी बाइबलों को इस वचन की ओर खोलें जैसे हम इसे पढ़ते हैं।
This is a familiar story, and even if you don't have your Bible with you, um, listen carefully.
और ये एक जानी पहचानी एक कहानी है जो यहाँ पर मौजूद है। और अगर आपके पास आपका बाइबल नहीं है तो ध्यानपूर्वक इस वचन को सुने जैसे ये पढ़ा जाता है। उस दिन जब सांझ हुई तो उसने अपने चेलों से कहा, आओ हम पार चलें।
Amen.
और वे भीड़ को छोड़कर जैसा वहाँ था वैसे ही उसे नाव पर साथ ले चले, और उसके साथ और भी नाव नावें थी। तब बड़ी आंधी आई और लहरें नाव पर यहाँ तक लगी कि वह पानी से भर जाती थी, पर वह आप पिछले भाग में गद्दी पर सो रहा था। तब उन्होंने उसे जगाकर उससे कहा, हे गुरु, क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नष्ट हुए जाते हैं? तब उसने उठकर आंधी को डांटा और पानी से कहा, शांत रह, थम जा। और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया। और उनसे कहा, तुम क्यों डरते हो? क्या तुम अब तक विश्वास नहीं करते? वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले, यह कौन है कि आंधी और पानी भी इसकी आज्ञाओं को मानते हैं?
Here It's a, a practical lesson for the disciples to learn some very valuable spiritual lessons.
और यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से चेलों के लिए एक स्वाभाविक, आ, एक ऐसा शिक्षा है जिसे वो सीख और देख सकते हैं।
Now, put a good man into a situation where he comes face to face with death.
और आप एक भले मनुष्य को एक ऐसी परिस्थिति में लाकर खड़ा कर दें जब वो मौत का आमना सामना करे,
You will see that person in his truest and deepest self.
तब आप उस व्यक्ति को उसके सच्चे रंग में और उसके सबसे गहरे रंग में पाएंगे।
You will find out how good he really is.
तब आप इस बात को जानने पाएंगे कि सच में यह व्यक्ति कितना अच्छा है।
Trials comes to all of us.
और याद रखिए, परीक्षाएं तो हम सबके जीवन का भाग है।
And when God allows trials to come into our lives, God has a specific purpose.
और याद रखिए, जब परमेश्वर परीक्षाओं को आने की अनुमति हमारे जीवन में देता है, तब परमेश्वर की एक योजना, एक उद्देश्य उसके पीछे है।
Trials do not make or break an individual,
और याद रखिए, परीक्षाएं एक व्यक्ति को ना ही बनाती और ना ही तोड़ती हैं,
but trials will merely reveal that person.
लेकिन ये परीक्षाएं तो एक व्यक्ति को प्रकट करती हैं कि ये व्यक्ति है कैसा।
And it is important that we know ourselves.
और ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम जानें कि हम कौन हैं।
But the truth is, most of us do not know ourselves.
लेकिन सच्चाई ये है, हम में से कई लोग खुद को नहीं जानते।
And it is illustrated in the storm that washed over the disciples on that stormy sea of Galilee.
और इस बात को हम चेलों के जीवन में देखते हैं, इसी बात को जब वो तूफान का सामना उन चेलों ने अपने जीवनों में किया,
It was in the storm-struck sea that their true colors were revealed.
और यही तूफान के बीच में चेलों के सच्चे रंग सामने आए।
And that revelation prompted Jesus ask the question,
और इस प्रकाशन ने यीशु को मजबूर किया कि वो एक प्रश्न को उन चेलों से पूछे
why are you so afraid?
कि तुम क्यों इतना डरते हो?
And this is something naturally happened to all of us.
क्योंकि ये तो एक बहुत प्राकृतिक और स्वाभाविक सी बात है।
When a very big deadly trial comes to us, the natural thing is for us to be afraid.
जब एक बहुत बड़ी परीक्षा, एक बहुत बड़ा तूफान हमारे सामने आता है, तो जो स्वाभाविक सी बात हमारे जीवन में होगी वो ये है कि हम भयभीत हो जाएंगे।
Trials and their worries plague all of us.
और याद रखिए, परीक्षाएं और समस्याएं तो हम सबके जीवन में आती हैं।
And when worries surround us, we can succumb to anxiety.
और जब चिंताएं हमारे जीवन के ऊपर आती हैं तो हो सकता है कि हम उस भय में दब जाएं।
But at the same time, by the grace of God, face the storm with faith.
लेकिन परमेश्वर का धन्यवाद हो क्योंकि हम इन तूफानों का सामना विश्वास के साथ कर सकते हैं।
If you do that, something with eternal value can come out of your life.
और अगर हम ऐसा करते हैं तब कुछ अनंत का एक मूल्य आपके जीवन से बाहर आ सकता है।
Severe trials can immobilize us.
और याद रखिए, बड़ी-बड़ी मुश्किलें और परेशानियां हमें, आम, आगे बढ़ने से रोक सकती हैं
They can steal away our, our joy
और वो हमारे शांति और आनंद को चुरा सकती हैं
and replace our joy with all panic
और हमारे आनंद को छीनकर हमारे अंदर घबराहट और डर को भर देती हैं
and deterioration.
और हम सड़ना, भीतरी रूप से सड़ना या नाश होना शुरू कर देते हैं।
And it can affect our physical life as well.
और ये हमारे शारीरिक जीवन पर भी प्रभाव डालता है।
Now, as Christians,
और मसीही होने के नाते,
we are not always immune to such worries.
और याद रखिए, हम ऐसी चिंताओं के प्रति हमेशा एक रोकनात्मक रवैया नहीं रख सकते।
Some of us have a very wrong idea
हम में से कईयों के पास एक गलत विचार है
that when you surrender your life to Jesus and now you are a true Christian,
और आप में से, हम में से कई ऐसा सोचते हैं, जब हम अपने जीवनों को प्रभु यीशु मसीह को समर्पित कर देते हैं और एक सच्चे मसीही जीवन को जीते हैं, तब कोई समस्या और मुश्किलें नहीं आएंगी, कोई समस्या नहीं होंगी
now there will be no worries, no problems, and, uh, every time it is just wonderful.
और हर समय बहुत अद्भुत और अच्छा होगा।
That is a very, very wrong idea that, uh, some preachers try to instill in you.
और ये तो बहुत ही गलत एक विचार है और विचारधारणा है जो कुछ आज के प्रचारक आपके भीतर इस बात को डालना चाहते हैं।
Now, in this passage, even the disciples fell apart when circumstance got out of control.
लेकिन इन वचनों में हम देखते हैं कि यहां तक देखते हैं किस प्रकार से चेले भी भयभीत हो गए, डर गए और उस परीक्षा के बीच दब गए जब वो परिस्थितियां उनके विपरीत थीं।
Now, in this chapter, before the, this is the last paragraph, uh, but before this, in this same chapter, Jesus was teaching the disciples through parables.
और इस अध्याय में, और याद रखिए इसी चौथे अध्याय में इनके अंतिम वचनों को जिसमें हमने अभी पढ़ा, उससे पहले यीशु मसीह अपने चेलों को दृष्टांतों के द्वारा सिखा रहा था।
teaching one spiritual lesson after the other.
एक आत्मिक शिक्षा के बाद दूसरी आत्मिक शिक्षा उन्हें दे रहा था।
Now, this chapter actually contains four parables.
और इस अध्याय में, यानी चौथे अध्याय मरकुस में आप पाएंगे कि चार दृष्टांत मौजूद हैं।
These parables concern with the kingdom of God.
और ये चारों जो दृष्टांत हैं वो प्रभु परमेश्वर के राज्य के बारे में है।
Then in verses 35 to 41,
और उसके बाद पैंतीसवें वचन से लेके इकतालीसवें वचन तक,
we are told Jesus took them from the lecture hall of theory
और वहां पर हम देखते हैं लिखा है कि यीशु उन्हें उस शिक्षा की जगह से लेकर निकाल ले गया
into the lab of real life.
और प्राकृतिक और सही जीवन के स्वाभाविक जीवन की स्थान पर ले आया।
So they started off naturally after a day long of teaching.
और उन्होंने अपने दिन की शुरुआत पूरे दिन की एक लंबी शिक्षा के पश्चात वो निकले।
You can only imagine how exhausted Jesus must have been.
और आप सोच सकते हैं कि पूरे दिन की शिक्षाओं को देने के बाद प्रभु यीशु मसीह कितना थक चुका था।
Now it was evening,
और ये तो अब शाम का समय है,
and by evening, you know, you, you, you give lectures and you give teachings throughout the day, and at the end of the day, how do you feel?
और आप अगर मान लीजिए शिक्षाएं देते हैं, लेक्चर्स देते हैं, पढ़ाते हैं पूरे दिन भर, तो अंत में शाम तक सांझ होते हुए आपको कैसा महसूस होता है?
And, uh, uh, so what Jesus was doing was the, uh, he took out the disciples from the lecture hall
और जो यीशु ने किया वो ये था कि वो चेलों को वो शिक्षाओं की जो विद्यालय था उससे बाहर निकाल लाया
and he was leading them into, uh, a, a, a real life lab, into a lab of real life situation.
और प्राकृतिक और सत्य का जो जीवन था उसकी प्रयोगशाला में उन्हें ले आया।
And, uh, uh, Jesus naturally was exhausted,
और ये तो स्वाभाविक था कि यीशु मसीह थका हुआ था
and the sea was calm, and the evening breeze was very soothing.
और वो समुद्र भी शांत था और वो जो शाम की हवा थी वो भी बहुत आरामदायक थी।
And Jesus fell off to sleep.
और यीशु थकान के कारण सो गया।
But this sea was subject to sudden storms.
लेकिन इस समुद्र में, इस नदी में, इस समुद्र में अचानक से तूफान आते थे
And without any warning, tempest can hit the sea.
और बिना किसी चेतावनी के वो तूफान और बड़ी लहरें उस समुद्र में उठती थी।
So this, uh, Sea of Galilee was of that nature.
और ये जो गलील का जो नदी या समुद्र नदी था ये इसी प्रकार का था।
And one of such a storm struck the disciples' boat that night,
और इसी प्रकार के एक तूफान ने रात में चेलों की नाव को टकराया और वो इस बात को नहीं जानते थे और बिना किसी चेतावनी के।
unexpected, without any warning.
Look into verse 37.
और उस सैंतीसवें वचन पर देखें,
Uh, 37.
तब बड़ी आंधी आई और लहरें नाव पर यहां तक लगी कि वह पानी भर जाती थी।
And now, while these seasoned sailors were panicking,
और जबकि ये लोग जो मौसम के अनुसार यात्रा करते थे, ये घबराए हुए थे,
Jesus was fast asleep.
यीशु तो बड़े आराम से सोया हुआ था।
Verse 38.
और अड़तीसवें वचन में लिखा है, पर वह अपने पिछले भाग में गद्दी पर सो रहा था।
Now, even in that, there is a great lesson.
और इस वचन में भी एक बड़ी शिक्षा है।
Now, look at the condition of these disciples.
और चेलों की स्थिति पे आप गौर फरमाएं,
They were seasoned sailors.
वो तो मौसम के अनुसार यात्रा करने वाले थे और वो घबरा गए
They were panicking. And Jesus was fast asleep.
और यीशु बड़ी गहरी नींद में था।
Can you imagine?
क्या आप सोच सकते हैं?
So what does this situation, uh, uh, tell about the disciples and also tell about Jesus?
तो ये परिस्थिति चेलों के बारे में और प्रभु यीशु मसीह के बारे में क्या बताती है?
While Jesus could sleep so calmly and soundly and having a beautiful rest
और जबकि यीशु मसीह तो बड़े शांति से और बड़े आराम से, अच्छा, अच्छा आराम से सोया हुआ था, और उस तूफान के बीच भी,
through the storm, the disciples were panicking.
और वो चेले तो डरे हुए थे, वो तो घबराए हुए थे।
They were afraid. And when all their efforts failed,
और जब उनके सारे प्रयत्न खत्म हो गए, उन्होंने यीशु को जगाया, यीशु।
they woke up Jesus. Jesus! Now here is a revelation of the true colors of these disciples.
और यहां पर हम देखते हैं चेलों के सच्चे रंग का प्रकाशन।
Now it, it did not, uh, do anything to them.
और इस बात ने उनके साथ कुछ नहीं किया,
Uh, it did not make them or it did not br-, uh, to break them.
और इस बात ने ना ही उन्हें बनाया, ना ही उन्हें तोड़ा, और उन्हें बदला भी नहीं,
It did not change them. But it simply revealed the hidden truth about these disciples.
लेकिन इस बात ने उनके भीतर छप-, छुपे हुए सत्य को प्रकाशित किया।
It also revealed the true color of Jesus.
और यीशु मसीह के सच्चे रंग और स्वभाव को भी इस बात ने प्रकाशित किया।
And so, when they woke up Jesus,
और जब यीशु को उन्होंने जगाया,
Jesus stood up.
यीशु खड़ा हो गया
And in getting up and standing up,
और उस खड़े होने में
he did not show any panic.
उसने किसी भी प्रकार की घबराहट और डर नहीं दिखाया।
He did it all As usual and normal.
और उसने हर एक बात को बड़ी आसानी और बड़ी आसानी के साथ कर दिखाया।
We will continue this on Thursday.
और हम अपने इस मनन को जारी रखेंगे बृहस्पतिवार के दिन।
I don't want you to miss this.
और मैं नहीं चाहता कि आप इस मनन को छोड़ें।
And we shall look into this situation, into this, uh, incident, and learn some very valuable spiritual lessons.
और हम इस परिस्थिति को देखेंगे इसी वचन और इसी अध्याय से और बड़ी मूल्यवान शिक्षाओं को पाएंगे।
These are practical lessons.
और ये स्वाभाविक और सत्य बातें हैं।
And, uh, Jesus, nothing could change his calmness or quietness.
और याद रखिए, यीशु की जो शांति थी, उसकी जो शांत स्वभाव था, कोई भी बात उसे बदल नहीं सकी।
When he went to sleep,
जब वो सोने के लिए गया
the sea was calm and quiet, and the breeze was so soothing and beautiful, and he slept fine.
और इसलिए उसने देखा कि कितना शांत है समुद्र और हवा भी शांत और आरामदायक है, इसलिए वो सो गया।
But when these disciples woke him up,
और जब चेलों ने उसे उठाया तब क्या परिस्थिति थी?
what was the condition? The disciples was also, were also as calm as Jesus in the beginning.
और चेले भी यीशु के समान ही शांत थे शुरुआत में, लेकिन जब उसे जगाया
But when they woke him up, the disciples' colors were changed.
तब चेलों के जो रंग थे वो बदल चुके थे।
They were panic.
वो तो डरे हुए थे और वो डरे और भयभीत थे
They were terri-, terrified. And they thought they were going to die.
और उन्होंने सोचा कि वो मरने वाले हैं।
But how about Jesus?
लेकिन यीशु के बारे में क्या कहें, जब वो उठा कोई अंतर नहीं,
When he woke up, there was no difference. It was as calm as when he went to sleep.
वो तो उतना ही शांत था जितना वो सोने के लिए गया तब।
Something for you to learn.
और ये एक ऐसी बात है जिसे आप सीख सकते हैं।
Remember who Jesus Christ is.
और याद रखिए कौन है ये यीशु मसीह।
And the best way to face your storm is
और जो सबसे अच्छा तरीका है अपने तूफानों का सामना करने का, यीशु के साथ उस तूफान का सामना करें।
face it with Jesus. That is why having Jesus within you is very important.
और इसीलिए यीशु का आपके भीतर होना बहुत महत्वपूर्ण है।
He is, he is not a God, you know, outside, and, uh, so that you can use him, you can call him, hey, Jesus, come here and do this and do that. And no, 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 that is not the relationship that is going to help you.
और याद रखिए, वो कोई ऐसा परमेश्वर नहीं जिसे आप जब चाहे मन आए तब बुलाए, ए यीशु इधर आ और मेरा ये काम कर दे।
Let your body be his temple,
होने दे आपकी ये देह, आपका ये शरीर उसका मंदिर बन जाए जहां पर वो जिए,
where he lives, and with him
और उसके साथ
you can face the storm.
आप हर एक तूफान का सामना कर सकते हैं।
So let us learn these lessons.
और आइए हम इन शिक्षाओं को सीखें।
On Thursday, come prepared to learn the, the continuation of this.
और बृहस्पति और बृहस्पतिवार को आप तैयार रहें, हम इसी मनन को जारी रखेंगे।
And we will close here and uh, where Jesus stood up.
और हम यहाँ पर इस मनन को रोकते हैं जब यीशु अपनी नींद से उठ खड़ा हुआ, उसके पश्चात क्या हुआ।
And then what happened? Listen on Thursday, don't miss it.
और आप बृहस्पतिवार के मनन को जरूर सुने।
Heavenly Father, thank you for this beautiful lesson that we.
स्वर्गीय पिता, धन्यवाद इस अद्भुत शिक्षा के लिए।
The same storm,
और यही तूफान
the same force, and the same uh, situation.
और यही शक्ति और यही परिस्थिति,
Jesus could sleep so calmly,
यीशु बड़े आराम से सो सकता था,
but the disciples were panicking.
लेकिन चेले डरे और भयभीत थे।
What makes the difference?
अंतर कौन सी बात लाता है पिता?
Lord, we need you.
पिता, हमें तेरी आवश्यकता है, क्योंकि तेरे बिना हम इन बातों का सामना नहीं कर सकते, लेकिन तेरे साथ हम कर सकते हैं।
Without you, we cannot face anything. But with you, we can. And so help us, O God, and enlighten us as we continue to study this passage.
और इसलिए पिता हमारी सहायता कर जैसे हम इस बात में आगे बढ़ते हैं।
And once we complete the study,
और जब हम इस अध्ययन को समाप्त करते हैं,
we are expecting the Holy Spirit to make it possible for us to be changed.
तब हम इस बात को आशा लगाते हैं कि पवित्र आत्मा हमें बदल देगा।
Thank you.
धन्यवाद यीशु के नाम में, आमीन।
In Jesus' name. Amen. Dear friends, this is a wonderful day.
मेरे मित्रों, ये एक बहुत अद्भुत दिन है
Have a great day as you walk with the Lord.
और एक अद्भुत दिन आपका बीते जैसे आप परमेश्वर के संग चलते हैं।
Amen.
आमीन।